बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, मैं शाहिस्ता हैप्पी और watching learning with happy mood. So इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ C S two zero one practical की आप लोगों की जो असाइनमेंट्स नंबर वन आई हुई हैं और ट्वेंटी इसके नंबर हैं और पंद्रह इसकी जो है वो लास्ट डेट है। एक्स्ट्रा भी चौबीस घंटे हर असाइनमेंट्स के दिए जाते हैं और कोशिश करें कि due date में हो जाए, लेकिन अगर कोई इशू हो तो फिर उस केस में भी सबमिट का बटन शो हो रहा होता है एक्स्ट्रा चौबीस घंटे भी, ठीक है। सो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई हैं जो कि केयरफुली से रीड करनी है assignment सबमिट करवाने से पहले। और dev C++ के लिए टूल आप लोगों ने यूज़ करना है जो कि आप लोग एक दफ़ा इंस्टॉल कर लेंगे और ऑफलाइन भी उसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, dev C++ में ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, यहाँ पे ये देखें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूँगी और चैनल पे भी आप लोग जो है विज़िट करें, आप लोगों के रिलेटेड काफ़ी हेल्पफुल मटेरियल पड़ा हुआ है चैनल पर, वो भी देखें कि क्या क्या मटेरियल पड़ा हुआ है, उससे फ़ायदा उठाएं और साथ ही साथ जो है आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जितनी भी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ, किसी भी चीज़ का solution बनाऊँ, आपको फौरी नोटिफिकेशन मिले और आप जल्दी से देख पाएँ, ठीक है। सो dev C++ ये वीडियो है, इसको यहाँ पे चैनल पे आएंगे तो ऊपर ही पड़ी होगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, देख लें आप लोग। और सबसे पहले आप लोगों ने ये वीडियो देखनी है, dev C++ को आप लोगों ने जो है वो download करना है, इंस्टॉल करना है, उसके बाद आप लोगों ने जो है असाइनमेंट्स वाली ये वाली वीडियो देखनी है, तो then आप लोगों को समझ आएगी कि करना कैसे है, ठीक है। तो उसके बाद आप लोगों ने assignment जो है वो .cpp file जो है ओनली सबमिट करवानी है, वो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि .cpp file क्या है। और उसके बाद जो है वन से nine तक लेक्चर कवर हो रहे हैं और इसमें आप लोगों ने करना क्या है, इस असाइनमेंट्स में जो क्वेश्चन गिवन वो ये था कि आप लोगों ने अपनी स्टूडेंट आईडी डिस्प्ले करवानी है और प्रोग्राम का नेम लिखना है कि कौन सा आप लोगों का स्टडी प्रोग्राम है। उसके बाद आप लोगों ने अपनी आईडी के जो लास्ट टू डिजिट्स हैं उसको डिस्प्ले करवाना है, ठीक है। लास्ट जो टू डिजिट्स होंगे should be display, ठीक है, रिवर्स ऑर्डर में। और उसके बाद जो है आप लोगों ने एक लास्ट पे जो है आपकी आईडी का जैसे फाइव है, लास्ट डिजिट जो होगा वो आप लोगों ने बताना है कि वो कौन सा नंबर है, ठीक है, होल नंबर है, प्राइम नंबर है, कौन सा नंबर है, ठीक है। सो वो आप लोगों ने बताना। सो ये क्वेश्चन था हमारी इधर आप लोग के असाइनमेंट्स का जो कि हमने करना था। इस तरह के आप लोग के आउटपुट शो होनी चाहिए स्क्रीन पर। तो चलिए हम अब अपने मेन टॉपिक की जानिब जाते हैं। मैं solution आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करती हूँ। dev C++ को आप लोगों ने ओपन करना है और यहाँ पे फाइल पे क्लिक करके सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे न्यू पे आना है और न्यू आप लोगों ने कोई जो है वो प्रोजेक्ट्स बना लेना है या न्यू फाइल जो है वो बना लेनी। यहाँ पे C++ पे क्लिक लेने देना है और कंसोल एप्लीकेशन पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे नेम जो है वो आप लोग रख लें, ठीक है, practical, या आप लोग अपनी आईडी यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद आप लोग ने ओके कर देना है, ठीक है।
उसके बाद आप लोगों ने जो है वो ओके कर देना है और उसके बाद यहाँ पे डेस्कटॉप पे आप लोगों ने इसको सेव करवा लेना है। और ठीक है, डेस्कटॉप पे जब सेव हो जाएगी तो उसके बाद ये आप लोगों के पास न्यू पेज आ जाएगा, इसको आप लोग रिमूव करें। यहाँ पे आप लोगों ने अपना जो है वो सारा कोड राइट करना है, ये वाला, ठीक है। और इसके अंदर आप लोगों ने अपनी आईडी ऊपर मेंशन कर लेना, यहाँ कमेंट दे के, ठीक है। यहाँ पे ये कोडिंग में शो नहीं होता कमेंट, और आप लोग अपनी आईडी जो है यहाँ पे लिख लीजिएगा और उसके बाद नीचे नेम लिख लीजिएगा, ये डबल स्लैश लगा के कमेंट दे के। Lectures आप लोगों ने सुने होंगे, उसमें मैम ने बहुत अच्छा एक्सप्लेन करवाया, ठीक है। तो आईडी नाम वगैरह मेंशन कर दीजिएगा और अपनी आईडी .cpp extension दे के आप लोगों ने फाइल सेव करनी है अपनी आईडी से, ठीक है। सो उसके बाद जो है यहाँ पे ये वाला कोड आप लोगों ने सेम एज इट लिखना है, ठीक है। सो ये आईडी जो है आप लोगों ने यूज़ नहीं करनी, ये मेरे स्टूडेंट की आईडी है, आप लोग अपनी आईडी यूज़ कीजिएगा इसकी जगह पे, ठीक है। और मैंने जो अपने स्टूडेंट के लिए बनाई थी, तो आप लोग अपनी अपनी आईडी जो है यहाँ पे यूज़ कीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह काफ़ी डिफरेंट सोल्यूशन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बाकी जो आपको स्टडी प्रोग्राम है वो आप लोगों ने लिखना है, जो भी आपका है, और प्रोग्राम का नेम लिखना है, बैचलर मास्टर जो भी है, ठीक है। इस तरह काफ़ी चेंजिंग इसमें हो जाएगी और जो है अपने आप लोग की अपनी आईडी जो है वो यूज़ हो जाएगी, नेम यूज़ हो जाएगा और अपनी आईडी .cpp extension दे के आप लोगों ने सेव करनी है तो .cpp फाइल बन जाएगी, वही फाइल आप लोगों ने सबमिट करवानी है, ठीक है। सो ये कोड आप लोग देख लें अच्छी तरह से, इस कोड की आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। यही जब पेपर होते हैं तो वहाँ पे भी कोड आता है, ठीक है। एरर भी निकालने होते हैं उसमें से और एक कोड आएगा, आप लोगों ने खुद राइट भी करना होगा। उसके बाद जो है आप लोगों ने इस कोड को यहाँ पे रन करेंगे, कंपाइल कर लेंगे। कंपाइल और रन जो है वो मैं इकट्ठा कर देती हूँ यहाँ पे, तो ये आउटपुट जो है हमारी शो करवा देगा। यहाँ पे आईडी और प्रोग्राम सारा जो है वो प्रिंट होके आ जाएगा, ठीक है। ये ज़ीरो एरर आया और यहाँ पे ये देखें और रिवर्स आईडी जो है टू वन और उसके बाद यहाँ पे प्राइम नंबर हमारा वन आ गया, ठीक है। सो इस तरह से आप लोगों ने करना है। यही आप लोगों का सोल्यूशन था असाइनमेंट्स का। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। और अगर कोई भी आप लोग को हेल्प चाहिए, नीचे व्हाट्सअप ग्रुप है वो भी ज्वाइन कर लें और साथ जो है यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर है चैनल के ऊपर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है। तो कोई भी हेल्प चाहिए, पेड कोई असाइनमेंट्स करवानी आप लोगों ने कोई पेड सर्विसेज लेनी है, अगर आप जॉब होल्डर्स हैं, हाउस वाइफ हैं या आप लोगों का नेट इशूज़ है, इलेक्ट्रिसिटी इशूज़ होते हैं, तो उस केस में आप लोगों को कोई भी हेल्प लेनी है, पेड सर्विसेज लेनी है तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद अगर स्टूडेंट हैं तो फिर आप लोग खुद प्रैक्टिस करें, खुद असाइनमेंट्स बनाएं। इन केस अगर आप लोग के पास टाइम नहीं होता तो उस केस में जो है आप पेड सर्विसेज ले सकते हैं, ठीक है। बजाय इसके कि आप नंबर अपने जो है वो ज़ाया करें। तो ट्वेंटी नंबर हैं और एक एक नंबर बहुत अफेक्ट करता है सी जी पी ए के ऊपर। एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा अफेक्ट करी करती हैं, सारी एक्टिविटीज़ आप लोग अटैम्प्ट किया करें, जो भी क्यूज़ हो, असाइनमेंट्स हों, तो आप इससे आप लोगों का बहुत अच्छा सी जी पी ए आता है एक्टिविटी से, ठीक है।
तो अगर स्टूडेंट है फिर तो खुद से आप लोग खपें, इसकी प्रैक्टिस करें, जितना अच्छी प्रैक्टिस होगी पेपर्स में ज़्यादा अच्छा काम आएगी आप लोगों की। तो ये देख लें प्रोग्राम सोल्यूशन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, वही सोल्यूशन है जो कि मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए जो है करती हूँ और अपने लिए करती हूँ, तो वही मैं जो है आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। देख लें, अगर ख़ुद बनानी है तो ये देखें कोड बना आ, सारा आप लोग टाइप करें, यहाँ पे सारी तरीकाकार मैंने बता दिया आप लोगों को, खुद करना चाहते हैं तो ख़ुद करें, ठीक है। इन केस कोई इशू होता है तो फिर आप लोग पेड सर्विस ले लिया करें, ठीक है। सो आई होप के हेल्प हुई होगी। फिर भी कोई क्यूरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, व्हाट्सअप ज्वाइन कर लीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो भी ज्वाइन कर लें और कोई क्यूरी हो तो वहाँ भी पूछ लें, ठीक है। आई होप सारी चीज़ें मैंने बता दी, कोई रहती नहीं है। CS201 का भी सोल्यूशन पड़ा हुआ है चैनल पे, वो भी देख लें और CS201 practical का भी लोड हो गया और भी काफ़ी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो हर एक वीडियो आप लोगों का नोटिफिकेशन मिलेगा, जो आप लोग के असाइनमेंट्स हो सोल्यूशन आपको जो मिले वो आप देख लें, ठीक है। सो आप मुझे दें इजाज़त, thanks for watching my video and अल्लाह हाफिज़।